हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने Home Art चैनल पे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा DOORMAT बनाएंगे जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके का हम Paydan बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने फ्रेंड्स ये एक प्लास्टिक का थैला लिया है, इसको मैंने सर्कल के अंदर कट कर लिया है। इसको हम फोल्ड करेंगे, एक बार फोल्ड कर लिया। यहाँ पे हम किसी भारी वस्तु से इसको जमाएंगे ताकि इसके अंदर निशान बन जाए। तो ये देखो इसके अंदर ये निशान बन गया है। अब हम दूसरी साइड से एक बार फोल्ड करेंगे, यहाँ से हम भारी वस्तु से जमाएंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हम दो बार इसको फोल्ड करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, इसको भारी वस्तु से जमाने के बाद में ऐसे निशान बन जाएंगे। अब हमें इसके अंदर निशान लगाकर ऐसे हम लाइनिंग बनाएंगे। तो इस लाइन को हम इस तरीके से सीधा खींच लेंगे, यहाँ पे इस लाइन को खींच ले। अब हम जो बीच के अंदर निशान बना इस लाइन को यहाँ पे मिलाएंगे इस बीच के अंदर, और इस लाइन के अंदर हम इसको मिलाएंगे। तो ये देखो एक त्रिभुज बन गया, एक त्रिभुज इसके अंदर बन गया। अब हम एक त्रिभुज और बनाएंगे, ये आमने सामने दो त्रिभुज बनेंगे इसके अंदर। तो इस लाइन को हम इस लाइनिंग से मिला लेंगे। देखो यहाँ पे मिला लिया है इस तरीके से। देखो तो ये इसके अंदर फ्रेंड्स दो त्रिभुज बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसके अंदर सुंदर सा डिज़ाइन बनाएंगे। जो हमें डिज़ाइन रखना है वो रख लेंगे, बाकी हम जो देखो ये बीच की लाइनिंग है इस तरीके की, इसको हम मिटो देंगे यहाँ से, इसको इस तरीके से यहाँ से हम सबको मिटो देंगे। और जो वो बाहर की आउटलाइनिंग है वो रख लेंगे। जो हमारा एक फ्लावर्स का डिज़ाइन बन रहा है वो हम रख लेंगे और वो मार्कर से हम पक्का कर लेंगे ताकि हमें दिख जाए कि किस तरीके से ये डिज़ाइन बनाया है। तो यहाँ से हम स्केल की सहायता से और मार्कर की सहायता से इस लाइन को पक्का कर लेंगे। ये देखो इस तरीके से जो ये लाइनिंग है ये हम पक्की कर कर पूरे के ऊपर अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो ये डिज़ाइन बनाएंगे इस तरीके से फ्रेंड्स। पूरे को ऐसे ही हमें इस तरीके से पक्का करना है ताकि जो हमारा ये डिज़ाइन है वो हमें अच्छे से दिख जाए। इस तरीके से इसके अंदर ये छः खाने बनेंगे। देखो इस तरीके से छोटी छोटी ये कतरनें तैयार करनी है। तो फ्रेंड्स इस कतरन की लंबाई ली है मैंने लगभग तीन इंच चौड़ी और तीन इंच लंबी मैंने इस पीस को तैयार किया है। एक पीस की लंबाई और चौड़ाई तीन इंच लंबाई है, तीन इंच चौड़ाई है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें कपड़ा लेके जितने ही कलर का आपको DOORMAT banana है उसके हिसाब से आप इस तरीके से कपड़े को कट करेंगे। ये मैंने प्लास्टिक का थैला लिया है जिसको मैंने स्टार शेप में तैयार किया है। तो इसके ऊपर हम सुंदर सा DOORMAT बनाएंगे। तो फ्रेंड्स जो हमने ये प्लास्टिक के थैले पे डिज़ाइन बनाया है इसके जैसा ही हमें सुंदर सा कतरन से कवर करते हुए इसको सिलाई करके हम प्यारा सा DOORMAT बनाएंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें क्या करना है, एक पीस को लेना है हमें, किस तरीके से हम पीस को लेंगे और कैसे हम उसकी सिलाई करेंगे। देखो ये मैंने पीस लिया, इसको यहाँ से कॉर्नर से पकड़ेंगे, यहाँ से बंटेंगे। अंगूठे की सहायता से हमें इसके ऊपर धीरे धीरे बंट लगाना है, बिल्कुल आराम से यहाँ से पकड़ो। सिर्फ फ्रेंड्स हम अंगूठे की सहायता से इसको बंटेंगे और बंटने के बाद में यहाँ पे हम इसको फोल्ड करके सिलाई से इसको अटैच कर देंगे। यहाँ से पकड़ो, देखो यहाँ से बंटना है, इस तरीके से बंटा और यहाँ पे रखा और सिलाई की। जिस तरीके से ये मैंने राउंड शेप के अंदर जो प्लास्टिक का थैला है वो कट कर लिया है, इसके अंदर मैंने फिर एक सुंदर सा फ्लावर्स का डिज़ाइन बना लिया है। अब हम इसको सुंदर से डिज़ाइन के अंदर जो हमारी ये कट पीस कतरन की हुई है इसको हम सिलते हुए और इसको कवर करेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने देखो जो बाहर का बैकग्राउंड है वो देखो जो हमने ये ले रखा है ये हम पिंक कलर से करेंगे, जो ये डिज़ाइन सा बन रहा है वहाँ पे हम ग्रीन कतरन यूज़ करेंगे। तो देखो यहाँ तक मैंने पिंक यूज़ कर लिया। अब यहाँ पे देखो ये निशान बन रहा है, यहाँ हम ग्रीन लगाएंगे। हर बार यहाँ पे हमें ग्रीन लगानी है। देखो एक इस टाइम तो देखो फर्स्ट राउंड के अंदर ये एक ग्रीन लगेगी, सेकंड राउंड के अंदर ये दो ग्रीन लगेगी, फिर आगे तीन, फिर चार, इस तरीके से ये बढ़ती जाएगी और जो पिंक वाली है वो घटती जाएगी। इस तरीके से हमने इसका जो फर्स्ट राउंड है वो कंप्लीट कर लिया है। देखो पूरे राउंड के अंदर जहाँ पे ये फ्लावर्स का डिज़ाइन बन रहा है इसके अंदर मैंने एक एक ग्रीन कतरन लगाई है और बाकी मैंने पिंक लगाई है। तो यहाँ तक देखो अब हम सेकंड राउंड बनाएंगे। देखो ये मैंने ग्रीन ली है, पहले मैंने ग्रीन एक लगाई है, अब मैं यहाँ पे दो लगाऊंगी। इस तरीके से देखो यहाँ से जो मैंने पहले सिलाई लगाई है उस सिलाई को कवर कर देंगे और इस पीस को रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई से इसको अटैच कर देंगे। फ्रेंड्स बिल्कुल ही हमें आराम आराम से इसको सीलना है, ध्यान से हमें इसको बंट लगाना है। बिल्कुल ही हल्के हाथ से जितना हम अच्छा बंट लगा के कतरन को सिलाई करेंगे उतना ही हमारा कंफर्टेबल और प्यारा सा doormat बनकर तैयार होगा। तो इसी तरीके से आपको सिर्फ अंगूठे की सहायता से ही बंटना है। अगर फ्रेंड्स आपसे इस तरीके से बंट नहीं लग रहे हैं कतरन के ऊपर तो आप थोड़ा सा दोनों अंगूठों को गीला करके उनको आप आसानी तरीके से बंट सकते हो कतरन को। तो इस तरीके से आप बंटे और बंटने के बाद इसके ऊपर बार-बार हम इसको सीलते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए आप एंड तक ज़रूर देखें। आपको लास्ट तक फ्रेंड्स स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी हर एक पॉइंट कि किस तरीके से हमें इसके अंदर प्यारा सा जो डिज़ाइन है वो बनाएंगे। तो आप तक, तब तक वीडियो को एंड तक देखते रहें। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें और फ्रेंड्स हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। मुझे उम्मीद है कि ज़रूर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो ज़रूर ही पसंद आएगा, क्योंकि मैंने इस तरीके के पहले भी बहुत सारे वीडियो अपलोड किए हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। उस वीडियो के अंदर हमें बहुत फ्रेंड्स लोगों ने हमें सपोर्ट किया है, उसके लिए आप सब फ्रेंड्स लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी तरीके से मैंने वो अलग डिज़ाइन के थे, शेप यही थी, सॉरी कतरन की शेप यही थी, बाकी डिज़ाइन उसके अंदर सबके अंदर अलग-अलग था। और ये भी मैं अलग डिज़ाइन से बना रही हूँ क्योंकि इस डिज़ाइन का पहले मैंने बनाया नहीं है। तो फ्रेंड्स ये अलग से बना रही हूँ, तो इसको आप ध्यान से देखें किस तरीके से ये पूरा doormat बनने के बाद में कितना ही सुंदर लगेगा। हमें उम्मीद ही नहीं होगी कि इसको मैंने सिलाई करके मशीन से इसको इस तरीके से छोटी-छोटी कतरने लगाकर और इसको मैंने बनाया है, क्योंकि बनने के बाद में ये बहुत ही ब-, सुंदर लगेगा।
काफ़ी फ्रेंड्स लोग कहते हैं कि इसको बनाने में सालों लग जाते हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स लोगों के कमेंट आते हैं। नहीं फ्रेंड्स, देखो ऐसे देखने से लगता है कि बहुत टाइम लगता है, इसके अंदर सालों लग जाएगी, नहीं, बहुत ही कम समय में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से देखो मैंने इसका जो सेकंड राउंड है वो भी कंप्लीट कर दिया है। देखो पिंक वाली पहले मैंने ग्यारह ली है, फिर दूसरे में राउंड लिया है उसमें दस आई है, फिर आगे नौ आएगी। इस तरीके से जो पिंक वाली है वो तो घटती जाएगी और जो ग्रीन वाली है वो बढ़ती जाएगी। फर्स्ट राउंड के अंदर मैंने एक ली है, सेकंड के अंदर दो ली है, अब थर्ड के अंदर तीन लूँगी। तो इस तरीके से मैं इसको काफ़ी बनाऊंगी। आपको आगे बताऊंगी कि आगे हमें किस तरीके से इसके अंदर और भी डिज़ाइन बनाना है। तब तक फ्रेंड्स आप वीडियो को ध्यान से देखें, जैसे वीडियो में दिखाया गया है उसी अनुसार आपको स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ कि किस तरीके से हम ये DOORMAT है वो बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स आपके पास में भी इस तरीके से थोड़ी थोड़ी बची हुई कतरन है या फिर आप और भी पीस लेकर इस DOORMAT को बना सकते हैं बिल्कुल ही ईजिली तरीके से। देखो फ्रेंड्स, जो चीज़ हम हाथ से बनाते हैं उसमें हमें अलग सी एक खुशी होती है और जो हम मार्केट से लेके आते हैं वो ऐसे होता है कि हम ऐसे ही कहेंगे भी मार्केट से लेके आए थे, बट जो हम हाथ से बनाएंगे तो हमें ऐसे अलग सी खुशी होगी, ये कहें कि ये देखो ये मैंने हाथ से बनाया है खुद सील के, तो वो एक अलग सी फीलिंग्स होगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही सुंदर है और बिल्कुल ही ईजी है। देखने में ऐसे लग रहा होगा कि बहुत हार्ड है बट बहुत ईजी है। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसको काफ़ी कंप्लीट कर लिया है। जो हमारी ग्रीन वाली है वो बढ़ती बढ़ती गई है और जो पिंक वाली है वो घटती गई है। अब हम इसके अंदर अलग कलर है वो जॉइंट करेंगे। तो ये मैंने येलो कतरन ली है, इसको हम इसी तरीके से बंटेंगे और यहाँ पे अटैच करेंगे इस तरीके से। जो फ्रेंड्स मैंने बीच के अंदर स्पेस रखा है वहाँ पे आप चाहो तो अलग कलर भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको अलग बेटर नहीं लगता है तो आप जो मैंने ग्रीन कलर यहाँ पे बंद किया है तो वो भी आप इसको कवर कर सकते हो येलो की जगह। अगर आप ग्रीन नहीं करना चाहते तो ग्रीन को बंद करके आप पिंक भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। जैसे फ्रेंड्स आपको बेटर लगे उसके आधार पे आप इसको सील। तो फ्रेंड्स ये मैंने एक कलर से पहले बनाया है, अब मेरे को अलग कलर पसंद आया तो मैंने सोचा इसको अलग कलर से बनाकर देखूंगी, अलग डिज़ाइन से। तो इसलिए मैंने बीच के अंदर जो कलर है वो अलग कर दिया है और डिज़ाइन भी अलग बनकर तैयार होगा। यहाँ पे अब हम येलो कलर लगाएंगे, फिर हम बीच के अंदर और भी डिज़ाइन बनाएंगे। तो आगे आगे आप वीडियो को देखते रहिए, आपको आगे और भी डिज़ाइन देखने को मिलेगा इसी Paydan के अंदर। तो फ्रेंड्स पूरा कंप्लीट होने के बाद में देखना कितना अच्छा लगेगा। तो ये देखो इसका जो फर्स्ट राउंड है वो मैंने ले लिया है। इसी तरीके से हम सेकेंड राउंड इसका लेंगे येलो का। ऐसे ही कतरन को हम पकड़ेंगे और इसी तरीके से फ्रेंड्स हम फोल्ड करेंगे, अंगूठे की सहायता से बंटेंगे और यहाँ से पकड़ते हुए हम इसकी देखो यहाँ से पकड़ते हुए इकट्ठा करके और यहाँ हम सिलाई कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप भी इसे ज़रूर बनाएं। देखो बनाने के बाद में आपको ऐसे लगेगा कि फ्रेंड्स हमने ये मार्केट से लेके आए हैं, ऐसे लगेगा कि हमने आज से बनाया ही नहीं है।
क्योंकि ये बनकर ही तैयार ऐसा होता है। और देखो कितना इजी काम है, इसको हम वॉशिंग मशीन में भी इसको वॉश कर सकते हैं और आसान से इसको हाथ से भी हम इसको वॉश कर सकते हैं, क्योंकि इसका कुछ भी नहीं बिगड़ता है। जो हम मार्केट से लेके आते हैं वो बहुत कम समय तक चलते हैं और फ्रेंड्स जो हम घर पे चीज़ बनाते हैं वो काफ़ी लंबे टाइम तक चलती है। तो ये देखो मैंने येलो कलर था वो भी कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने दूसरे कलर की जो कतरन है वो ली है, इसी तरीके से यहाँ पे ये जॉइंट करूँगी, इसको वैसे ही फोल्ड करके सिलाई करेंगे। अगर फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अलग कलर नहीं लगाना है, यही कलर से कवर करना है तो वो भी आप कर सकते हो, जैसे आपको बेटर लगे उसकी आपको मैंने बता दिया है। अगर यहाँ पे आप ग्रीन को बंद करके पिंक लगाना चाहते हो तो आप पिंक भी कर सकते हो। अगर पिंक को बंद करके आप ग्रीन से कवर करना चाहते हो येलो वाला एरिया तो वो भी कर सकते हो। अगर आपको इससे अलग कवर करना है तो जैसे मैंने इसको बनाया है तो उसी तरीके से आप इसको बना सकते हो। तो इसके साथ ही फ्रेंड्स ये देखो हमारा प्यारा सा DOORMAT है वो बनकर तैयार हो गया है। देखो कितना ही खूबसूरत लग रहा है और बनाने में बहुत ही बहुत आसान है। देखने में आपको हार्ड लग रहा होगा बट बनाने में बहुत ही आसान है। बिल्कुल ही कम समय में ये बनकर तैयार हो जाता है।
तो ये देखो दोस्तों, ये इसकी बैक साइड है। अगर यहाँ पे आप कपड़ा यूज़ करना चाहते हो तो प्लास्टिक के थैले के ऊपर पीछे बैक साइड में कपड़ा भी लगा सकते हो। तो bye friends, thanks thanks for watching. फिर मिलते हैं इसी तरीके से।